Aaj humlog एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या दिया हुआ है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए, किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। ठीक है ना। देखिए इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग इसको देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। हम लोग लिखेंगे पहले इसमें माना पूर्णांक ए के लिए, क्या लिखेंगे, माना पूर्णांक ए के लिए, माना पूर्णांक ए के लिए, ठीक है ना। अब देखिए ये हाथ से बात समझे, हम लोग लिख लेंगे माना पूर्णांक ए के लिए। तो हम लोग लिखेंगे यदि बी बराबर तीन हो, यदि बी बराबर तीन, जब भाई हमारा बी तीन आ जाएगा तो जाहिर सी बात हम लोगों का आर जो आएगा बी से छोटा ही आएगा, तो हमारे यहाँ से आर कितना आ जाएगा, आर बराबर हमारा आ जाएगा जीरो, एक या दो। भाई बी हमारा तीन आएगा तो जो हमारा आर आएगा ऑलरेडी तीन से छोटा ही आएगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब इसके बाद हम लोग लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेय से, लिखेंगे हम लोग यूक्लिड विभाजन प्रमेय से, ठीक है ना। यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या होती है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय होती है ए बराबर बी क्यू प्लस का आर, ए बराबर बी क्यू प्लस का आर, ये हमारी यूक्लिड विभाजन प्रमेय होती है, ठीक है ना। ये हमारी क्या होती है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय। अब देखिए हम लोग इसमें लेंगे केस वन, पहले हम लोग पहले लेंगे इसमें केस वन, ठीक है ना। अब देखिए जब केस वन हम लोग क्या रखेंगे, आर बराबर जीरो रखेंगे, क्या रखेंगे, आर बराबर जीरो रखने पर, ठीक है ना। हमारे यहाँ से क्या जाएगा, ए बराबर थ्री एम प्लस का जीरो, ए बराबर हमारे यहाँ से क्या आ जाएगा, थ्री एम आ जाएगा। हमको बोला क्या था उसमें, उसका वर्ग करने पर, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है ना। हम लोग लिख देंगे वर्ग करने पर। हम लोग जब वर्ग करेंगे तो हमारा क्या जाएगा यहाँ से, ए स्क्वायर बराबर नाइन एम स्क्वायर, ठीक है ना। अब देखिए हम लोग इससे क्या करें, थ्री कॉमन ले लें, हमारे यहाँ से क्या जाएगा, ए स्क्वायर बराबर थ्री, अंदर क्या चाहिए हम लोगों का थ्री एम स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए हम लोग इसमें क्या करें, हम लोग मान लें, हम लोग इसमें लिखें माना ऐसा हम लोगों को लिखना है, माना थ्री एम स्क्वायर बराबर एम, इसको हम लोग क्या मान लें, एम मान लें, थ्री एम स्क्वायर बराबर एम, तो हमारे यहाँ से क्या जाएगा, ए स्क्वायर की वैल्यू हमारी यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी थ्री एम, ठीक है ना। ये हमारा पहला केस प्रूव हो गया। अब हम लोग केस टू लेंगे इसमें, देखिए हम लोग इसमें केस टू लेंगे तो क्या रखेंगे हम लोग, केस टू पे, केस टू में हम लोग रखेंगे आर इज इक्वल टू वन, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे R is equal to one, ठीक है ना। यहाँ से हम लोग केस टू आएगा, यहाँ से हमारा क्या बन जाएगा, ए बराबर थ्री एम प्लस का वन, ठीक है। अब हम लोग इसका क्या कर दें, वर्ग कर दें, हम लोग फिर लिखेंगे यहाँ पर वर्ग करने पर, ठीक है। अब देखिए हमारे यहाँ से क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर बराबर थ्री एम प्लस वन का होल स्क्वायर। अब हमारा क्या बन गया, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया। तो आपको पता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, देखिए ए प्लस मैं लिखे दे रहा हूँ साइड में, यहाँ पे लिखे दे रहा हूँ, देखिए इसी जगह ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, यही होता है, ठीक है ना। अब देखिए इस फॉर्मूले के थ्रू इसको, इसको हम लोग ब्रेक कर लें तो हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर बराबर ये हमारा बन जाएगा थ्री एम स्क्वायर, ठीक है ना, plus one plus two into A हमारा यहाँ से कितना आ जाएगा, थ्री एम इंटू वन, ठीक है ना। इसको हम सॉल्व करेंगे हमारे यहाँ से क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर बराबर थ्री एम स्क्वायर, ठीक है ना, प्लस द्वितीयांश छः हमारा हो जाएगा यहाँ पर सिक्स एम, बात समझ में आ गई, और हमारा ये एक इधर आ जाएगा प्लस का वन, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गई बात। अब देखिए इससे हमको तीन कॉमन मिल जाएगा, ए स्क्वायर बराबर हमारा आ जाएगा तीन, ठीक है ना, यही आएगा। हम लोग जब कॉमन ले लेंगे तो हमारा यही बचेगा इसमें, तो यहाँ से हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, एम स्क्वायर प्लस यहाँ पर हमारा आ जाएगा M square plus two M, ठीक है ना, यही आएगा हम लोगों का, प्लस वन। इसको हम लोग क्या मान लें, एम मान लें, हमारा यहाँ से आ जाएगा, इसको हम लोग मान लिख लें, ये एम है हमारा, ठीक है ना। हमारी ए स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, ए स्क्वायर बराबर हमारा आ जाएगा यहाँ से थ्री एम प्लस का वन, यही आएगा। ये हमारा समीकरण पहला बनेगा और ये वाला हमारा बन जाएगा समीकरण दूसरा, ठीक है। अब देखिए हम लोग केस थ्री लेंगे, हम लोग केस थ्री में क्या करेंगे, देखिए हम लोग यहाँ पे ले लें केस थ्री।
हम लोग आर बराबर दो रखेंगे अब। यहाँ पे हम लोग लिख देंगे आर बराबर दो। अब देखिए हमारे यहाँ से क्या बन जाएगा, ए बराबर थ्री एम प्लस का टू। हम लोग इसका वर्ग करेंगे, लिखेंगे वर्ग करने पर। यहाँ से हमारा आ जाएगा ए स्क्वायर बराबर थ्री एम प्लस टू का होल स्क्वायर, यही होगा हमारा। अब देखिए हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, हमारा क्या आएगा यहाँ से थ्री एम का होल स्क्वायर प्लस टू का whole square plus two into three M का होल स्क्वायर, ठीक है ना, ये आएगा। सॉरी यहाँ पे थ्री एम, यहाँ पर जाएगा हम लोगों को टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग सॉल्व करें, हमारे यहाँ से क्या आ जाएगा, ये नाइन एम स्क्वायर बन जाएगा हम लोगों का, ये हमारा बन जाएगा ट्वेल्व बन जाएगा, नहीं ये ट्वेल्व नहीं बनेगा हम लोगों को, रुक रुक जाइए। यहाँ पे हमारा क्या बन जाएगा, टू का स्क्वायर, अच्छा टू का स्क्वायर करना है ना हम लोग, सॉरी, तो हमारा हो जाएगा यहाँ से two into two is equal to four हो जाएगा, ठीक है ना। और देखिए यहाँ से हमारा कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा। तो हम लोग इसको क्या लिख लेंगे, देखिए इसको हम लोग कर लें यहाँ से ऐसे कर लें इसको हम लोग टू थ्री जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व एम, फिर दो चार तीन बारह एम हो जाएगा, यहाँ से बारह एम हो गया। अब हम लोग फोर को टू, टू की, टू का स्क्वायर दिया, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, थ्री प्लस वन लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, हम लोग तीन कॉमन ले लेंगे, हमारे अंदर क्या बचेगा, three M square plus four M plus का वन प्लस वन, ये बचेगा। अब देखिए इसको हम लोग क्या मान लें, इस टोटल को एम मान लें, इस जिसमें मैंने लाइन खींची है, हमारा हो जाएगा थ्री एम प्लस का वन, यही होगा हम लोगों का थ्री एम प्लस वन। ये हमारा हो गया समीकरण तीसरा, ठीक है ना। हम लोग इसमें क्या लिखेंगे, समीकरण एक दो तीन से स्पष्ट है कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग करने पर थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप में प्राप्त होता है। इसको आप लोग उसी से बुक से देख के लिख लीजिएगा। ये हमारा हो गया आंसर। Thank you.